राम राम जी, कैसे हैं आप सब? आप सबका आपके अपने channel village life with Seema में स्वागत है। और ये वीडियो है सोमवार का और इस टाइम पे साढ़े दस हो चुके हैं। तो रात में हम रतजगे में गए थे, वहाँ गांव में से हम सात बजे आए हैं और काफ़ी दूर पड़ जाता है, मतलब काफ़ी लंबा रास्ता। मुझे तो ये था कि छोटा सा ही रास्ता होगा, जैसे खेतों का और घर का डिस्टेंस होता है उतना ही होगा, लेकिन इनका तो बहुत दूर था, क्योंकि ना ये जो दूसरा गाँव है ना, इनका गवांड है अलगपुरा, उसके खेतों में रहते हैं, तो काफ़ी दूर पड़ जाता है। वहाँ से आए, आते ही अपने काम पर लग गए थे। चाय हम वहाँ पर पी करके ही आए थे। तो मौसी ने पूरे घर में झाड़ू लगा दी थी, मैंने पोछा लगा दिया था साथ साथ में। और नानी अभी रेस्ट पे थी, क्योंकि नानी का काम होता है खाना बनाने का। सब्जी रोटी नानी बना रही थी, आए हैं मतलब रहे तब तक हमने सब्जी रोटी का काम नानी ने ही किया था। और मामा और मामी ने जो भैंसों का काम है ना वो कर दिया था। तो हमारा सिर्फ बर्तनों का काम रहता था और एक ये जो कढ़ाई थी ना वो साफ़ करनी रहती थी। और मैं चाय बना रही हूँ इस टाइम पे, मैं बोल भी रही थी कि बाद में साफ़ कर लेना, लेकिन अंजलि को चाव लगा हुआ था, क्योंकि ना बच्चों को इस तरह के काम करने के चाव होते हैं। तो बोली नहीं तब तक चाय बनाएगी तब तक तो मैं एक दो साफ़ भी कर दूँगी। और फिर साथ में मौसी भी लग गई थी। और बाहर मामा और नानी बैठे हुए हैं, बातें कर रहे हैं आपस में, और बच्चे भी बस खेल रहे थे। और यहाँ पे जो मामी है वो बरसीन काट रही है, मतलब जो हरा चारा है ना वो काट रही है भैंसों के लिए। बस मैं चाय बनाऊंगी सभी के लिए, चाय पियेंगे और फिर अपने काम पर लग जाएंगे। और मुझे अपनी वीडियो एडिटिंग का काम था, मैं बोल रही थी कि मैं चाय पीने के बाद अपनी एडिटिंग का काम करूँगी, बाकी चाहे कोई कुछ भी करे। तो बोल दिया था कि हाँ सीमा ठीक है, तुम अपना वीडियो का काम कर लेना, हम कर लेंगे। और यहाँ पे ना उसने भैंसों के नीचे जो बालू रेत है वो डाल रखा है, ठीक रहता है, मतलब पशु ना आराम से बैठ जाते हैं, पूरा दिन पक्के में पशु भी दुखी हो जाते हैं। और मैं बर्तन साफ़ कर रही हूँ क्योंकि चाय पियेंगे हम, बर्तन नहीं थे, तो मैंने सोचा कि चलो उस टाइम तक चाय में उबाल आएगा, उस टाइम तक मैं अपने जो बर्तन हैं वो भी साफ़ कर लूँगी। और मैं यहाँ पे आपको जो नेचुरल आवाज़ है ना उस टाइम की वो सुनाना चाहती हूँ, बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था सुन करके। और कल की जो वीडियो थी ना उस पर कमेंट आए हैं कि सीमा आंटी नहीं आई क्या, तो मैं बता देती हूँ आप लोगों को कि जो हमारी भैंस है ना वो मेरी माँ के बगैर दूध नहीं देती है। और मैं बोल भी रही थी कि दूध तो मेरे काका निकालते हैं, क्योंकि देखिए मेरी माँ के ऑपरेशन के बाद तो बिल्कुल भी दूध नहीं निकाला मेरी माँ ने, अब थोड़ा बहुत निकालना शुरू किया है, एक आध बार निकाल देती है जब खेत में चले जाते हैं। तो मेरे काका के हाथ पड़ती तो देखो समझ में आ जाता आपके हाथ कैसे पड़ गई वहाँ से। और अब ऐसा ही होता है जब मेरी माँ बैठती है ना, वैसे तो मेरे काका ही निकालते हैं दूध तो अब भी, लेकिन पहले मेरी माँ को बैठना पड़ता है, फिर जा कर के मेरे काका को दूध देती हैं।
तो इस करके नहीं आई क्योंकि देखिए गर्मी का काम है और इस टाइम पे तो ना भैंस वैसे भी बहाने ढूंढती हैं नाटने के लिए, क्योंकि वैसे भी वो काफ़ी दिनों की हो गई हैं, तो फिर अगर मना कर गई तो गर्मी में दिक्कत बहुत ज़्यादा हो जाती है और गर्मियों में ना ना लस्सी भी नहीं मिलती है किसी के घर में, सच बात ये है। तो बस इसी वजह से नहीं आई। और ये बोल भी रहे थे कि एक दिन तो वहाँ चले जाना, मैं सुबह में बैठा दूंगा आपको, सीधी बस जाती है साढ़े पाँच या छः बजे बस चलती है यहाँ से और सीधी जाएगी हांसी, तो आप जल्दी पहुँच जाओगे और फिर वापस आ जाना। लेकिन उस दिन हमारी जो गेहूँ थी ना उसकी कटाई का काम हुआ था, तो गेहूँ आ गई थी, इस वजह से मेरी माँ नहीं जा पाई। और यहाँ पे चाय बन चुकी है तो मैं सभी को चाय डाल करके दे दूँगी। और भूख भी बहुत ज़्यादा लगी हुई थी क्योंकि देखिए साढ़े दस का टाइम हो चुका है, छोटी मोटी भूख तो लगी जाती है। तो हम जलेबी लेकर के आए थे रत जगह में से, तो नानी वही बांट रही है सभी को। और जय के साथ ऐसे ही मस्ती सबकी चली रहती है। और इस टाइम पे मैंने अपना वीडियो एडिटिंग का काम कर दिया है और खाना भी मैंने खा लिया है। और मौसी और मामी यहाँ पे जो गेहूँ अंदर डालने का काम कर रही थी, तो मैंने सोचा कि चलो मैं भी थोड़ी सी हेल्प कर देती हूँ, तब तक मेरी वीडियो सेव होगी और उसके बाद फिर मुझे अपलोडिंग का काम करना है। क्योंकि ना यहाँ पे बच्चे बहुत सारे इकट्ठे हो गए थे और फिर वही था, कभी कभार आकर इसमें भी खेल रहे थे, तो हमने सोचा कि वैसे ही थोड़ी है इनके पास और कुछ ये फेंक देंगे इधर उधर, तो पहले इनका यही काम निपटा देते हैं, उसके बाद देखेंगे बाकी। तो मामी डाल डाल करके उठा रही है और मैं और मौसी अंदर रख करके आ रहे थे। और ना कल की वीडियो पे ये भी काफ़ी कमेंट आए हैं कि दीदी मैं भी बड़सी से हूँ, मेरा मायका बड़सी है, मेरी बुआ है बड़सी में, हमारी ये जान पहचान है, हमारे बहुत सारे कमेंट आए। और यही होता है जब भी हम कहीं चले जाते हैं ना तो इस तरह के कमेंट बहुत आते हैं। वैसे तो मेरी एक सब्सक्राइबर और है बड़सी से, जिसके घर पे मैं गई हुई थी, आगे दिखाऊंगी भी आप लोगों को। मुझे तो ये था कि बड़सी से बस यही है। एक कमेंट और भी आया था कि हम भी बड़सी से हैं, लेकिन वो मुझे अब नाम याद नहीं, पहले की वीडियो की बात कर रही हूँ मैं, कल की वीडियो पे तो बहुत सारे आए हैं। तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है जान करके। चलो भाई <laughs> जान पहचान तो हर जगह पे हो गई है, और तो मुझे पता नहीं। और यहाँ पे देखिए नानी जो खाना बनाने का काम है ना वो कर रही है, बच्चे खा रहे हैं। और नानी के लिए भी कमेंट आए हैं कि आपकी नानी बहुत सुंदर है और अब भी काम करती है। तो मैं भी सोचती हूँ ये बात कि इस उम्र में भी इतने सुंदर है तो अपने टाइम में कैसी रही होगी, सच में बहुत ज़्यादा सुंदर है। और काम भी बहुत ज़्यादा करती है इस टाइम में भी, भैंसों का दूध निकालने का सारे काम, मतलब कि खाना बनाना, घर के ऑलमोस्ट सारे काम ये करती हैं। तो अच्छा रहता आदमी। देखिए काम ये नहीं है कि भाई हाँ बुजुर्ग हो चुका है तो वो बैठा ही रहेगा, बैठने में उसी का नुकसान होता है क्योंकि ना हाथ पांव जुड़ जाते हैं। अगर काम करता रहे ना आदमी अच्छा होता है। मेरी माँ के लिए भी बोल देते हैं।
कि इतना काम करती है, बहू के आगे काम क्यों करती है। देखिए वो अपने अपने थिंकिंग होती है सबकी, लेकिन मेरी माँ ऐसा नहीं सोचती है किसी भी काम के लिए। बोलती है कि काम करेंगे तो हाथ पाँव चलेंगे, जल्दी बीमार नहीं पड़ेंगे, बैठेंगे नहीं। और कई बार हम बोल देते हैं ना कि माँ रहने दिया करो, मत किया करो ये काम, तो वो खुद बोलती कि अच्छा ये तो पहले बिठाना चाहे कि तुमने, मैं को नहीं बैठूँ। तो देखो भैया हम आगे से फिर क्या बोलेंगे, जब उनका खुद का मन है तो काम करने का तो करे, अच्छा है, लंबे टाइम तक रहेगी हमारे साथ, हमें अच्छा लगेगा। और मैं तो चाहती हूँ कि बहुत लंबे टाइम तक रहे, अपने पोते पोतियों की शादी देख करके, जय की बहू देख करके जाए, जय का टेवा पहन करके जाए, और मुझे भी देख करके जाए कि मैं अपनी बहू को कैसे रखूँगी, है ना। तो अच्छी बात होती है। देखिए काम करने में कोई बुराई नहीं होती, जब तक आदमी से काम बनता है ना उसको करना चाहिए, चाहे कोई भी है। ये नहीं है कि बहू आ गई तो गली में कुर्सी डाली और चुगलियाँ करनी शुरू कर दी, उसमें हमारा भी नुकसान है क्योंकि हम किसी का पाप धुल रहे होते हैं, है ना। कर वो रहा होता है लेकिन वो भुगतान हम कर रहे होते हैं उसका, और दूसरे का भी हमें उसमें नुकसान है क्योंकि कभी किसी की बहू पे नज़र, कभी किसी की बेटी पे नज़र, कभी किसी के लड़के पे नज़र, आधी झूठी आधी सच्ची। तो इन चीज़ों से अच्छा है कि अपने काम में बिजी रहो, टाइम ही ना लगे किसी के बारे में सोचने का, किसी के बारे में बात करने का। तो सबसे बेस्ट होता है अपने काम में मगन रहो और अपने आप को इतना बिजी कर लो, इतना बिजी कर लो कि हमें टाइम ही ना लगे किसी के बारे में सोचने का। तो यहाँ पे सामान आया है, गद्दे, चेयर और जो कढ़ाई वगैरह है वो सारी। और बच्चों को इग्नोर करना क्योंकि मैंने नहीं नहलाए थे। देखिए यहाँ पे रेत मिट्टी बहुत है, फिर वैसे हो जाते हैं, तो मैंने यही था कि खेल लेंगे तब तक खेलेंगे, मैं शाम में ही इनको नहलाऊंगी, इसलिए मैंने इनको नहीं नहलाया था।
राम राम जी। तो इस टाइम पे शाम के पाँच बज चुके हैं और काफ़ी टाइम बाद मैं आप लोगों से मिल रही हूँ क्योंकि बस फिर मैंने एडिटिंग की थी और एडिटिंग करने के बाद तो हाँ वो जो गेहूँ का काम था वो किया था और फिर अपना वीडियो वगैरह डाली और सो गए थे हम क्योंकि रात में हम जगराते में थे और आज फिर सारी रात जगराता है, तो इस वजह से मतलब कि नींद पूरी नहीं हुई थी। और उसके बाद बच्चे नहलाए, बच्चे तो मैंने तीन बजे तैयार कर दिए थे, मतलब दो ढाई बजे नहला दिए थे, लेकिन मैं अब नहाई हूँ, अब नहा करके बस तैयार हुई हूँ क्योंकि मुझे जाना है। ऐ मेरी सब्सक्राइबर लगा लो, बहन लगा लो, उसके घर पे वो आ रही है लेने के लिए। तो बस अभी उसके पास फ़ोन किया था कि आ जाना, क्योंकि यहाँ पे भी ना कुछ ना कुछ चुटमुट चुटमुट काम चलता ही रहता है। बस अभी निपटाया है सारा काम और तैयार हुई थी, तो अब वहाँ पे जाऊँगी, देखते हैं कितना टाइम लगेगा वहाँ पे। और फिर रात में हमारे यहाँ पे भी जगराता है और सुबह में जो सवामणी है वो है, और जो सुमन है ना वो भी आ चुकी है आज।
जो ते तो काम करया करें।
और हमारा जमाई ना कहाँ काम पड़ गया बेटा ला ले
जमाई तो शरीफ सजा तो कह दी, कहने लग रही शरीफ सजा तो कह दी, वो तो होंदा तो तू क्या न कह देंदी।
वो काम पर कर दी होंगी तेरे लिए काम बढ़िया।
और यहाँ पे जो हलवाई है ना वो भी आ चुके हैं, मतलब जो सवामणी का सामान है ना वो घर पर ही उतरवाएंगे, जो बूंदी है वो। और ये जो क्लिप है वो बच्चों ने निकाली थी क्योंकि मेरे पास मंजू आ गई थी तो मैं बैठी हुई थी वहाँ पे। और मुझे था भी कि मैं खुद मतलब आप लोगों के साथ जो हलवाई कैसे बनाते हैं बूंदी की रेसिपी शेयर करूँगी, लेकिन उस टाइम पे मुझे बिल्कुल भी टाइम नहीं था। तो ये जैसे भी क्लिप निकाले हैं बच्चों ने निकाले, पूरी क्लिप ही वीडियो है, मतलब ये पूरी सारी बच्चों ने ही निकाले हैं, खासकर से आराध्या ने।
उन्होंने की तो नहीं मैंने बत्ती खदे दे।
सुमन यहाँ पर चाय बना रही है, मंजू आ चुकी थी लेने के लिए और सुमन भी हमारे साथ में ही जाएगी क्योंकि हम सुमन का ही वेट कर रहे थे, वरना तो मैं सुबह में भी चली जाती काम करने के बाद, लेकिन हमें ये था कि सुमन आ जाएगी तो फिर साथ में ही जाएंगे। और कमेंट आते हैं कि सुमन को बहुत दिन हो गए हैं, बुला लो, क्यों नहीं आती है। तो देखिए इतने तो दिन हुए भी नहीं है कि बहुत ही ज़्यादा दिन हुए हैं, क्योंकि अक्टूबर के लास्ट में तो सुमन गई है एक महीना रह करके, और फिर जनवरी में फिर हमने बुला लिया था, और मार्च में भी आती है वो हर बार बच्चों के पेपर होने के बाद, लेकिन अब की बार तो सिस्टम ही <laughs> चेंज हो चुका है, पेपर वाला तो कोई सिस्टम ही नहीं रहा। और उनके घर में ना मिस्त्री लगे हुए थे उस टाइम में, और ये जो अप्रैल का महीना होता है ना वो खेती करते हैं, कई तरह की खेती करते हैं, तो उनके घर में कुछ ना कुछ ना काम चला ही रहता है इस वजह से। और इस सीज़न में तो देखो जो ज़मींदार होते हैं ना वो तो कहीं नहीं आ जा सकते, क्योंकि भाई बहुत सारा काम होता है ना घर का, खेतों का, इसलिए तो। और बच्चे भी उनके स्कूल में जाना शुरू कर दिया है उन्होंने अब एक अप्रैल से, तो अब तो जून की छुट्टियों में ही आएंगे, उस टाइम तक हमारा घर कंप्लीट हो जाएगा, तो बर्तन रखेंगे तब बुलाएंगे उनको। बाकी सुमन तो इतना टाइम, देखिए सुमन को तो हम होने भी नहीं देते, हम बहुत जल्दी जल्दी हम बुलाते हैं, क्योंकि जून की छुट्टियों में भी अक्सर आती है सुमन, मार्च में के लास्ट में भी आ जाती है। बच्चों के बर्थडे पर तो दोनों के बर्थडे पर चाहे उसको पंद्रह दिन हुए हों गए हुए, तो दोनों बच्चों के बर्थडे पर अगर बर्थडे मनता है, अगर कोई देखो अनहोनी हो गई होती है तो अलग बात है, मैं मना नहीं पाते हैं तो मैं क्या बोलूँ, वरना मैं बुलाती ही बुलाती हूँ, चाहे उसको दस दिन हुए हों, चाहे पंद्रह दिन हुए हों, चाहे दो महीने हुए हों।
क्या बात है? हेलो, राम राम में नमस्ते। नमस्ते।
जो घबरावा है
जी को लग रहा मटकी की
ना फिर खुद ते दिख दिन पड़ोसियां लगा रही थी।
बस।
तो बस अब हम मंजू के घर जाएंगे। और देखिए आप लोग सोच रहे होंगे मैं मंजू नाम इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि मुझे नहीं पता है कि हम में से कौन सा छोटा है कौन सा बड़ा है, और फ़र्क मिलेगा भी तो कुछ महीनों का ही मिलेगा, क्योंकि हमारी जो शादी में फ़र्क है ना वो भी दो चार महीनों का है, अब दोनों बच्चों में भी जो फ़र्क है वो भी दो दो चार चार महीनों का ही है, तो इसलिए मैं सीधा मंजू ही बोल रही हूँ। और देखिए कुछ नहीं होता ना, दिल में प्यार होना चाहिए। और यहाँ पे जो हलवाई लोग हैं ना उन्होंने बूंदी बनानी शुरू कर दी है।
तो इस वीडियो को मैं अब यहीं पे इसी तरह से एंड करूँगी, क्योंकि ये जो वीडियो ना वो इस तरह से बनी हुई ना ये एक बन सकती है और मुझे इस वजह से इसके दो पार्ट करने पड़ेंगे, क्योंकि अगर मैं इसी में ऐड करूँगी तो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, अगर कितनी ज़्यादा लंबी करूँगी फिर भी कुछ क्लिप रह जाएंगी। तो मैंने सोचा कि चलो मैं इसके दो पार्ट बना दूँगी ताकि मुझे भी आसानी रहे और आप लोगों को भी देखने में आसानी रहे, आप लोगों का मैं ज़्यादा लंबा टाइम ना लूँ इस वजह से। तो चलिए फिर मिलूँगी मैं आप लोगों से अगले व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। और अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ अपना एक लाइक ज़रूर देकर।